हाई गाईज सब बच्चों को प्यार भरा नमस्कार कैसे आप सब मैं सियर आउल गर्ग स्वागत करता हूँ आप सब बच्चों का आज के सेशन में CA Intermediate के Group No.2 का अंतिम पेपर रहता है Financial Management and Strategic Management और Short Form में प्यार से बच्चे बोलते हैं FM, SM FM रिप्रेजेंट करता है Financial Management को हुई SM रिप्रेजेंट करता है Strategic Management को हर अटेम्ट के अंदर हजारों बच्चे हमारा ये कोर्स सब्सक्राइब करते हैं और रिजल्ट वाले दिन exemptions की 80 प्लस 90 प्लस की जड़ी लगा देते हैं and ये subject इस कदर हमारे nerves के अंदर अब दोड़ता है कि जब हम बच्चे को पढ़ाते हैं जब इस subject matter की delivery करते हैं तो बहुत ही ज्यादा मजा आता है और उपर से subject भी ऐसा है Financial and Strategic Management पूरन तरीके से एक तरह से practical oriented subject है हाँ अगर calculator wise देखेंगे तो financial management practical है और strategic management purely theory है लेकिन theory होने के बावजूद भी strategic management का practical life में बहुत बड़ा implication रहते हैं जिसको easily हम real life के साथ connect कर सकते हैं और इस video के अंदर हम यही जानने वाले हैं कि भाई एक road map जो है वो किस तरह से हमारे subject के अंदर रहने वाला है मैं जब आपको पढ़ातों मेरी पढ़ाने की methodology के रहने वाली है कितनी books में आपको देने वाला हूँ कौन-कौन सी books हैं कौन सी किताब किस चीज़ को signify करती है हर किताब को किस तरह से हमने design किया है किस तरह से बनाया हुआ है and जब आप हमारी ये classes subscribe करते हैं ये हमारी guarantee है तो भाई देर किस बात की है आपके मन में भी जो उतसुकता है जो सवाल है वो सारे इस वीडियो के अंदर हम इनको नश्ट कर देंगे सारे सवाल जो है उनके जवाब देकर हर सवाल को नश्ट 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 कर देंगे आईए दोस्तों लेकर चलता हूँ आपको अपने साथ तो ये वीडियो को basically मैं दो पार्ट के अंदर divide कर देता हूँ एक पार्ट के अंदर मैं आपको quick go through करवाऊंगा अपने सारी books का जैसे कि financial and strategic management subject है कहीं सारे teachers ऐसे में भाई जो कहते हैं soft copy दे देंगे लेकिन हम soft copy पर believe नहीं करते हमारा जो भी subject है sir कौन-कौन से subject है group 1 के अंदर advance account और group 2 के अंदर cost और दूसरा fmsm तो कुल मिलाकर 3 subject सीए intermediate के पुत्तर में पढ़ाता हूँ and सभी subject के लिए हम hard copy बुक्सी देते हैं और जितनी भी किताबें हैं हमारी वो सारी multi-colored बहुत ही thoughtfully artful तरीके से well presented के साथ well presentation के साथ design की गई है सोदे जब आप पढ़ें आपको मज़ा आए पढ़ने में and it also leads to the long retention revision के समय भी बदम दिलती है और exam के समय अपने कोछ चीज़ें जो है definitely याद आएंगी उसके अलावा किमची जारना चाहते हैं सर किस तरह के बैच होते हैं कौन-कौन से variant है variant पुत्तर दो होते हैं एक होता है regular batch और दूसरा होता है fast tech batch लेकिन हाँ अगर आप पहली बार exam दे रहे हैं उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है वो भी 100% sure है आप 60 plus marks लेकर आजाएंगे अगर अच्छे से पढ़ेंगे जिस जिस तरह से मैं पढ़ाऊंगा आपको लेकिन सिरफ पेपर में नंबर लाना मकसद नहीं है knowledge गीन करना भी मकसद हो तो regular batch में हम आपको पूरी चीज in depth detail के अंदर सिखाएंगे जिससे आपके सारे ज्यान चक्ष्रु खुल जाएंगे और subject आपको समझ आएगा बहुत बढ़िया तरीके से ठीके ना guys so regular हो या fast track हो सारी books हमेशा hard copy रहते हैं या RSA का rule है और सभी किताबे multi color represented रहती है तो आईए देखते हैं financial management, strategic management के अंदर पुतर कुल मिला कर आपको मिलते हैं हमारे end से 7 books इंदा regular batch इस वीडियो के अंदर हम regular batch की ही बात करने वाले हैं जिसमें 4 किताबे होती है FM की और 3 किताबे होती है पुतर SM की तो कुल मिला कर 4 plus 3 हो जाता है 7 सबसे पहले FM की चारों books दिखाऊंगा उसके बाद SM की तीनों books के बारे में बात करें तो FM की जो पहली किताब आती है पुतर वो है हमारी ये वाली किताब देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है जी class puzzle class puzzle जितने भी subject हमारे practical हैं जैसे यहाँ पर हम FM की बात कर रहे हैं तो इसमें दो books आपको practical questions वाली मिलती है एक किताब का नाम है पुतर class puzzle तो दुजी किताब दो नाम है गा home puzzle जैसा कि नाम से signify होता है class puzzle के अंदर वो वाले सारे प्रशन होते हैं जो कि मैं आपको class के अंदर करवाता हूँ तो यह इस तरह से आपको class puzzle मिलती है और एक बार इस किताब के अंदर हम चलते हैं एक chapter है हमारा जी पहले chapter होता है cost of capital वो chapter में आपको यहाँ से दिखा रहा हूँ so class puzzle के अंदर आपको questions ही questions मिलें जैसे यहाँ पर लिखे जी question number one यहाँ पर देखेंगे question number two question number three जैसी नया question starter का आपको easily पता चल जेगा वो color इस तरह से designing जो है की गई है उसके अलावा यहाँ पर chapter का नाम आ गया मेरा पढ़ाने का जो तरीका है पूरे भारत परचे पसंद इसलिए करते हैं over the years of experience sir कि जैसे साल का experience है sir 2008 नवंबर में I qualified as a chartered accountant मैंने CA final की परिक्षा को पार कर लिया था sir क्या होत कर रहे हैं 2008 यंग लगते हैं वो हमने अपने आपको maintain किया है इसलिए हम यंग ही है लेकिन हाँ बहुत ही enriching experience है उसके बाद GT में जॉब किया Grand Thornton EY में जॉब किया लेकिन किसी परस्थितियों के कारण हम जॉब continue नहीं कर पाए तो 2010 में after resigning from the corporate हमने सीधा सीधा चुँए full-fledged कदम रख लिया teaching की दुनिया में और हमने बच्चों को पढ़ाना साथ कि उससे पहले भी पढ़ा रहे थे जब सीधा करता था तब भी पढ़ाता था लेकिन हाँ 2010 से full-time teaching में और first day से हम यह विले subjects पुत्तर पढ़ा रहे हैं over the years of enriching experience जो भी particular chapter होता है बच्चे उस chapter को different different concepts के अंदर divide कर दिया for example cost of capital है मानलो इसके हमने 30 concepts बना दिये तो पढ़ाने का अंदाज कुछ इस तरह से रहता है कि सबसे पहले आपको class में concept number one जो है लिखवाया जाएगा उससे संबंदित theory लिखवाई जाएगी उससे संबंदित formulas लिखाए जाएगे और फिर उससे संबंदित जो भी questions होंगे class puzzle के वो मैं आपको करवाऊंगा अब यहाँ पर लिख़ए concept number जब मैं class में करवाऊंगा मानलो यह concept number one से है तो यहाँ पर आप लिख देंगे concept number one सर इसका क्या फायदा है पहली बात तो बहुत ही systematic way में study होती है आपका पूरा chapter different categories में बन जाता है जब आप revision कर रहे होते हैं आपको लगता है कि यह 30 concepts में से मुझे concept number 15 और 18 यह दो concept मुश्किल लगते हैं तो आप सिरफ उन्हीं concepts पर focus कर सकते हैं और क्योंकि आपने यहाँ पर किताब के अंदर पहले सी mark किया होगा let's say यह question concept number 15 से है यह concept number 18 से है तो आपको सारे questions देखने क्या वशक्ता नहीं है you can focus only on those questions related to the concept number 15 and 18 उसके अलावा sir आपने और कुछ चीज़ें भी लिखे हैं यहाँ पर कुछ register number लिखे है page number लिखे है sir यह answer लिखे है sir यहाँ पर एक यह निशान सा बना हुए sir इन सब की क्या significance है तो भाई बता दू जिन बच्चों को नहीं बता काफी बच्चे तो जानते हैं जब मैं अपनी पढ़ाई करा था I qualified as a CA, CS, CWA, CFA, MBA, DISA एक सेक्टर एक सेक्टर और भी कई चीज़े है तो मैंने 5 times All India Rank लिया है CA, CS, ICW मिलाकर 5 बार All India Rank लिया है जिसमें All India Rank 1 तक शामिल है and for that I was awarded the gold medal also यह इसलिए बता रहूं बेटा क्योंकि जब मैंने 5 बार Rank लिया मुझे यह पता है कि exam में किस तरह से लिखने से आपको marks मिलेंगे and I know कि कितनी बारीकी से हमें planning करनी पढ़ती है जब result आथा ने एक बच्चों कहता और वह आपर इसको rank आ गया तो rank ऐसे ही नहीं आता कि कुछ भी हुआ जाकर exam में लिख दिया और rank आ गया मैं आपकी exam day तक की planning पूरण तरीके से इस तरह से कराऊंगा कि आपको जब revision करनी होगे ना बटा exam day पर तो उस दिन हमारे सामने इतने मोटे मोटे register में आपके बनवा दूँगा इतना सारा काम किया होगा तो उस दिन आपको कुछ भी अगर ढूनना है वो immediately आपको मिल सके जैसे यहां पर register number लिखा है आपके कहीं सारे register बन जाएंगे अब मानलो यह तो chapter 1 है तो obviously इसमें तो register number 1 आएगा उसका कौन सा page number है पूरे register के मैं page numbering करवा दूँगा आपको तो मानलो page number 70 पर यह वाला question आपने solve किया है एक्जाम वाले डे पर आप क्या करेंगे जब आप मेरे साथ पढ़ते हैं तो मैं यहां पर star rating लिखवा देता हूँ मानलो मैंने कुछ questions का लिखवा दिया 5 star इसका मतलब है कि वह वह बहुले परशन तो बहुत important है तो यह चीजें बहुत ही महत्तर पूर ने यह चोटा सा glimpse है इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें class के अंदर में आपको बताऊंगा फिर जब कई बार आप question करते हैं हर question के अंदर हो सकता है कोई नाया point हो जिसको लग रहा है कि यह वह बहुला point को एक्जाम वाले डे पर देखकर जाना है जो जो इस चूट ने question बनाए है या फिर और कहीं से भी जो हमें लगता है important question है वो सारे हम इसके अंदर डाल देते हैं और सिरफ इतना ही नी class के अंदर in class questions के अलावा कई सारे ऐसे question होते हैं जो class के अंदर मैं खुद से frame करवात हूँ मालो मैंने आपको कोई concept सिखाया लेकिन लग रहा है कि सीधा सीधा अगर हम किताब वाला question करेंगे तो बच्चों को दिक्कत आ सकते हैं तो पहले उस concept को strong करवाने के लिए कई बार में एक एक concept के उपर 10-10-15-15 questions तक आपको करवात हूँ कि भाई पहले उसके उपर अपनी command जो है solid हो जाए उसके बाद आपन class puzzle के question करने के तरफ जाएंगे उसके बाद एक ऐसी चीज़ा आते हैं जो पूरे भारत भर के अंदर हमने ही start करी और इतने सालों से सिरफ हम ही कर रहे हैं क्योंकि उस चीज़ को करना आसान नहीं है लेकिन भाई जो आसान हो उसको करने में मज़ा ही कहा है जब मैं इतना दावे से बोलता हूँ कि आप मेर मेरी तबियत खराब है मैं नहीं पढ़ा पाऊंगी आप सब अपना बैठ करना रिवाइस कर लो मुझे बताओ 50 बच्चों की क्लास में कितने बच्चे किताब खोलकर अच्छे सी रिवाइस करेंगे मुश्किल से जो टॉपर होंगे चार-पंच वो रिवाइस करेंगे बा कहां मन करता है बच्चों का पढ़ने का ऐसे दूसरों वो देखते रहते हैं कि मेरा फ्रेंड ये कर रहा है मेरा फ्रेंड वो कर रहा है तो आपसे मेहनत करवाने का जिम्मा मैंने उठाया है मैंने जो किताब बनाई अब हम आते हैं जिए अपनी दूसरी किताब पर जिसका हम्मन्दित कौन से कोश्चन हॉम वक मैं आपको करने में मांक करवांगा आप को कोश्चन घर से करोगे एक्चेवüler में हमवक का अLP रिच्टर सब्सक्राइब करने के नंबर नहीं है एक्जाम में जाकर लिखना पड़ता है महनत करनी पड़ती है और प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में जब तक लिखो गे नहीं तब तक confidence अपने को नहीं आएगा, तो जैसे class puzzle था, पहला chapter, cost of capital, इसी chapter का मैं आपको home puzzle दिखा रहा हूँ, इसी chapter का home puzzle, जो की आपको इस परकार से दिख जाता है, ये इस chapter का आगया जी home puzzle, जिसमें फिर से काफी सारे question दोंगे, daily base पर मैं आपको mark करवाऊंगे, यहाँ पर भी similar manner म यह daily base पर जब तक chapter चलेगा, मैं आपको दोंगा, और आपको घर से करके आने हूँ, नेक्स class में मैं आपको check करवाऊंगा, बहुत एक बढ़िया महौल बन जाएगा, और आपका confidence टॉप पर पहुंचा दूँगा, यह दावा है, यह तो होगी जी practical की बात, exam के अंदर mainly FM subject practical theoretical oriented ही है, लेकिन छोटी मोटी theory भी आ सकती है, और specifically जब से MC के वाएं तो theory की importance बढ़ गई है, तो tension ना ले, पूरी theory आपकी class के अंदर मैं करवाऊंगा, 100% theory जो है आपकी होगी, और उसके लिए एक अलग से किताब भी मिलेगी जी आपको बहुत ही प्यारी, CA Inter Financial Management गाथा, य उसमें सबसे पहले यहाँ पर red color में जो लिखा है flag के साथ, यह आपका होता है, heading एक flag बना कर लिख दे, heading हो गया, इसके अंदर यह details आ गई, दूसरा आया, मतलब यह फिर से main heading आ गया, और इसके अंदर यह sub heading आ गया, पहला main heading, procurement of fund, जिसके अंदर फहले पढ़ रहे हैं basic, फिर major consideration, major sources क्या है, next, column बना, उसके बाद explanation है, मतलब यह इसका sub heading है, तो equity share capital is the sub heading of the major sources, तो इस तरह से पूरी किताब जो अपुतर बनाई गई है, और फिर से यहाँ पर नया heading आ जाता है, उस तरह से आगी, यह सारी theory, मैं class के अंदर आपको करवाँगा, आपको tension नेनी किया वशकता नहीं है, तो यह particular chapter में आपको दिखा रहो, बहुत ही बढ़िया तरीके से, thoughtful तरीके से, बहुत सोच समझ कर इस किताब को बनाएंगे, पढ़ने में मजा आएगा आपको, यह guarantee है, उसके बाद, जब से MCQ है, तब से MCQ की importance भी होगी, तो MCQ के लिए हमने एक dedicated किताब बना दिया, FM MCQ बुक यह रही जी, इस तरह से मिलीगी आपको financial management की MCQ बुक, और एक बार आपको दिखा दे, इसमें हर chapter से संबंदित, जितने भी maximum MCQs बन सकते हैं, जिसमें ICA के सारे MCQs तो included हैं हैं, लेकिन हमने अपना बहुत सारा समय लगाया है, हर chapter से नए-नए type के MCQ बनाने का, और जब आप इनको करेंगे, तो आपका जो कहतना एक बार, कि धमाग खुल जाएगा पूरा, मजा आजाएगा करने में, तो इस तरह से हैं, question number 1 आ गया, question यहां पर लिख दिया, चार option है, आपको best choose करना है, और यहां पर फिर से star rating दीगे है, so that आप mark कर सके, हो स प्रेल में concept लिखाओ, और आपको लग रहे हैं, कि यहां पर उसके बारे में reference दे सकते हैं, तो इसी तरह से पूरी किताब को सजाएगा, हर question इस तरह से चलता रहेगा, यह first chapter है, जिसका मैं दिखार हूँ, सारे questions एक साथ, और जैसी questions complete हो जाएंगे, last में आपको answer की मिलेग जहां से आप अपने answer जो है, चेक कर सकते हैं, तो यह रही जी आपकी FM MCQ के किताब, अब बारी आती है, सर आप class में ना पढ़ाते किस तरह हैं, तो जितनी भी चीज़ें बता रहा हूँ बेटा, यह सब हमारी USP है, यह सब हमारी USP है, बात आती है class के अंदर आप किस तरह से कराओगे, जैसा मैंने कहा कि all of you guys, अगर आपने मुझसे class ले, you will look up to me, कि यह सर क्या करते हैं, बिलीव में बेटा, जो मैं class के अंदर करूँगा, आप वही चीज़ एक्जाम के अंदर करके आओगे, मैं आपको class में rough work कितना चीज़ें करा दूँगा, आपको गया रही working capital में, कोई भी एक chapter में उठा लिए, आपको दिखाने के लिए कि मेरा पढ़ाने का तरीका क्या है, जैसा मैंने बताया था आपको, सबसे पहले क्या आगया, concept 1, concept 1 के सामने, concept 1 का नाम, और एक चीज़ होती थी, इसको बोलते है, standardization, I believe in standardization, जब आपका paper मैं ऐसा मानता हू टीचर के हाथ में पहुंचना है, चेक होने के लिए, तो टीचर को देख करें लिए, वाह, क्या paper किया, और मजा आए, टीचर को चेक करने में, नंबर दे कर जाए, वो कैसे आएगा, वो भी सिखाऊंगा, ग्लास में, तो उसमें एक चीज़ आती है, standardization, आप देख रहे है इसके बारे में पहले बताऊंगा, सिखाऊंगा, फिर उसके बारे में detail में लिखेंगे, और ऐसा नहीं आप देख सकते हैं, proper तरीके से लिखा गया, कुछ भी rough नहीं है, working capital का meaning लिखा, उसके बाद यहाँ पर दो distinction बनाई, gross और net, थोड़ा detail में आपको concept सिखाने के लिए क कोई है, फजार नहीं, और इसे main आता है जी, आपके formulas, तो values कैसे निकालनी है, current asset, current liability की, proper, देख सकते हैं, यहाँ पर heading दिया गया, a, current assets, इस a के अंदर आ रहा है, सबसे पहले, raw material stock, यहाँ पर लिखा गया formula, formula की नीचे explanation दी गई, a के अंदर number 2, wap, कौन सा heading चल रहा है, current assets के अंदर 1, 2, यहाँ गया, 3, finish talk, number 4, डेटर इस तरह से चलता है, और यहाँ पर फिर आया, number B, current liability, अब इसके अंदर एक एक करतियों, सारी current liability आ जाएंगी, तो यह आपका concept number 1 चल रहा था, अब क्या आ गया, concept number 2, इस तरह से सारा subject आपको पढ़ाया जागा, हर एक चीज, म बहुत hard working है, मैं बहुत मेहनत करता हूँ अपने lectures को बेटा बनाने में, because I believe कि हां मेरे ओपर responsibility है, इतना मुश्किल exam आप देने जा रहे हैं, so I have to deliver the knowledge in the best manner, top notch manner, और वहीं hard work मैं आपसे भी करवाऊंगा, क्योंकि home puzzle के question आप solve करेंगे, तो मेरी मेहनत और आपके मेहनत मिलकर पुत्तर ऐसा रंग लाएगी न, exam वाला day भी अपना choice होगा, और जो result वाला day होगा, उस दिन आपने ही बल्ले-बल्ले हो जानी है, यह आगे जी concept number 2, concept number 2 से समन्दित question किये, उसके बाद फिर concept number 3 आजाएगा, यह concept 2 से समन्दित question चल रहे हैं, और यह आगे जी आपका concept number 3, maximum permissible bank finance, उसके बारे में detail दी, उसके बारे में formulas एक सेक्टर लिखे, और उससे समन्दित question आगे, फिर आपका नया concept आजागे, जी concept number 4, तो इस तरह से पूरा chapter, पूरा subject, पहले lecture से लेकर अंतिम lecture तक यही हमारा style जो है पुत्तर रहनदा है पढ़ानदा, यह तो होगी financial management की ब SM सागा 2, जितना भी syllabus है, उसको हमने दो भाग में बाट दिया, पान चेप्टर कुल मिलाकर है, पहले तीन चेप्टर SM सागा 1 में है, और अगले दो चेप्टर SM सागा 2 में है, और अलग से एक book बनाएंगे, जिसका नाम है MCQ book, क्योंकि strategic management के भी MCQ's exam में आएंगे, यह book ने बहुत जंडे गार दिया है, भारत भर के अंदर जब से SM आया है, एंड बच्चे बहुत जदा प्यार दे रहे हैं books को, बहुत ही amazing manner में books बनाए गई है, because I always believe that presentation holds the key to score the marks in the examination, जब आप पढ़ाई करोगे, तब भी presentation बहुत matter करती है, तो यहाँ पर जो चेप्टर है, उ heading आ गया, उसके अंदर जो sub heading होगे, इस सारी class के अंदर मैं आपको color scheme सिखाऊंगा, जैसे यहाँ पर red है, यहाँ पर blue है, उसके बाद detail आ रही है, then you will see, कहीं कहीं पर हमने special चीज़े highlight करी है, इसका मतलब है exam वाले day पर आप जब quick revision करने वाले, आपको पूरा पढ़ने के वशकता नहीं, सिर्फ जहाँ पर हमने red color से marking की हुई है, वहाँ पढ़ सकते हैं, इसके अलावा class में आपको कुछ भी लगता है, जब मैं पढ़ाऊंगा, यहाँ पर space दी हुए, notes के लिए आप यहाँ पर अपने notes भी लिख सकते हैं, तो इस तरह से पूरी किताब जो है च पढ़ाँगो तो बहुत सारी चीज़े में लिखवाँगा, राइटिंग प्रेक्टिस बहुत सारी करवाँगा, जिन चीज़ों के लिए मुझे लगता है कि चार्ट, डायग्राम, किसी भी तरह की different presentation करी जा सकते हैं, कोई detail और लिखे जा सकते हैं, वो मैं class में हैं, so that जब आप exam के अंदर जाएं, जब आपको question, पूछा idea, descriptive, आप भी ऐसी चीज़ करके आएंगे, तो teacher वहीं पर मंतर मुख दो जाते हैं, और आपको बड़े जबरदस्त marks जो है, मिलते हैं, ultimately अपना target यह है कि FMA 50 में से, वैस्तों में 50 ही कहना हो चाहूंगा, क्योंकि इसकदर आपकी तेयारी होजेगी कि 50 में से 50 लेकर आ सकते हो, लेकिन 45 प्लस बड़े आराम से आप score कर सकते हो, strategic मैंने ने 50 नंबर के बिंगा theory, हम दो तिन नंबर की रियायत दे देते हैं, कि इसमें भी आप 40 प्लस easily लेकर आ सकते हो, तो 85 प्लस 80 प्लस तो कहीं भी नहीं अच्छे से आप लेकर आ सकते हैं, यह सबी चीज़ें क्लास के अंदर मैं आपको लिखवाता हूँ, बहुत मज़ा आएगा जब आप और मैं मिलकर पढ़ेंगे subject को, उसके अलावे मैंने क्या बताया था, एक है EPSM की MCQ की किताब, यह लीजे, तो यह SM की MCQ किताब का पहल चैप्टर है, introduction to strategic management, यह आगया आपका question number one, यहाँ question लिख है, चार options है, और जो बताया था, यह आगई जी आपकी, साथ में आप star rating यहाँ पर अगर देना चाहें, तो आप यहाँ पर star rating अपनी दे दीजे, so that exam वाली day पर सिरफ important question को refer करें, और यहाँ पर reference material के बारे में लि जाते हैं, और इसमें भी जितने institute के question है, वो सारे तो ही है, उसके अलावा जितने question हमें लगता था, curate करके बनाए जा सकते थे, आपके लिए, so that it, mind open हो जब आप MCQs को पढ़ें, तो उस तरह से बनाएंगे हैं, तो जैसे chapter number one है, इसमें approximately मेरे ख्याल से 35 के आसपस questions है, ब अभी आपको, मतलब, you will feel next level, कोई भी subject आप पढ़े, हलांकि हमारा जो वीडियो FMSM के है, तो we will focus on FMSM only, आपको इस subject के लिए कहीं और जाने की कोई अवशकता नहीं है, 100% trust के साथ, you can go and buy our classes, sir, थोड़ा सा और बता दो, तो जो मैंने कहा था, हम अपनी वीडियो को दो भाग SM रहता है, classes कैसे मिलते हैं, आपको Google Drive के माध्यम से classes, जो हैं पुतर मिलेंगी, मेरा बड़ा ही simple सा concept है, मैं ऐसा मानतों बेटा, time is the key, CE जैसे exam में, जहां पर हमारे पास limited time होता है, तो time is the key, तो मैं यह मानता हूँ कि recorded classes are the best, आपको जो recording मिलेगी, हमारे latest batch की recording मिलेगी, एक सारा time कभी physical equipment खराब होने में चला जाता है, हमारे यहां अगर कभी कोई दिक्कत आ गई, वैस तो आती नहीं, अगर आती है, तो हम उसे edit करके बाहर निकाल देते हैं, मतलब अगर दो घंटे का lecture है, तो दो घंटे की pure knowledge होगी, ऐसा नहीं कि दो घंटे में से सरफ देट घंटे की knowledge मिल रही है, फिर class के अंदर बच्चे आते रहते हैं, जाते रहते हैं, तो mismatch सा होता रहता है, उसके कारण कई बार बाध हा जाती है, वैसा कुछ नहीं होगा आपके साथ, मानलो जी तो teacher आपकी class ले रहे हैं, teacher की तबियत खराब हो गई, medical emergency आगई, या फिर कही खराब हो गई, आपको कहीं जाना पड़ गया, आप कहते हैं, तो यहां पर ऐसा नहीं है, आपके लेक्चर आपके पास या बड़े इसली तीन दिन के बाद आएंगे, आपको लग रहे हैं, आप एक दिन में दो दो lecture देखकर उस बेक्लोग को पूरा कर सकते हैं, मानलो जह आप face to face a live class लें, वो कहते हैं, हम Sunday को नहीं पढ़ाते, लेकिन आपको लग रहे है कि काश है, Sunday को lecture मिल जाता है, तो यहां पर ऐसा नहीं है, आपके पास class already, आप immediately class अपनी जब चाहें तब चला सकते हैं, very very important, जब मैं class के अंदर इतने बढ़िया तरीके से notes आपको बनवा class में तेज़ देज पढ़ाने के चक्कर हैं, बच्चे अपनी चीज अच्छे से लिखनी पाते हैं, अच्छी writing में note नहीं कर पाते हैं, और कुछ चीज ने छूट जाती है, फिर कई बार देखा जाते हैं कि तेज़ देज कराने लग जाते हैं, बच्चों को ना समझाते है हमारे पास कोई ऐसा target नहीं कि मुझे इतने ही घंटे के अंदर class खतम करनी है, इतने के अंदर class खतम फिर तो वही बात होगी, जैसा जैसा पढ़ागे मैं बैच खतम करो, तो आप देखो कि मेरी class में जो first day में मैं पढ़ा रहा हूं जिस तरह से last day भी उसी तरीके से आपको पढ़ाऊंगा, और notes बनाने की जहां तक बात है, कहीं पर बच्चे को लगते हैं, अलग से noting करने हैं, screen को immediately pause करके आप अपनी, जो भी लिखना चाहते हैं, अपनी language में, अपनी understanding के लिए, वहां पर लिख सकते हैं, तो ये वली चीज भी आपको काफी ज़ादा help करती है, ठ अपने बारे में, अपने बारे में, options दो होती है, regular और fast tech, लेकिन अगर आप पहली बार पढ़ रहे हैं, तो regular बैच ही मैं कहूंगा, suggest करता हूँ आपको, लेकिन हाँ, अगर मान लो, आपके exam को दो महीने रहे हैं, और आपका मन करें किया, attempt तो मैं छोड़ना नहीं चाहता हैं, मैंने बता दिया, पढ़ाने का तरीका का है, पूरे chapter को मैं बहुत छोटे-छोटे concept में बाढ़ देते हैं, theory and practical साथ सत हमारा चलता है, concept clarity की guarantee, 100% मिलेगी, और standardization के बारे में मैं आपको बताया है, हाँ, ये वाला point बहुत ही ज्यादा amazing है, हमारा daily cumulative revision, ये क्या चीज़ ह आपको कोई बीचीज में भूलने नहीं दूँगा, मानलो आप lecture number two में आए, तो lecture number two जब start होगे, ये नहीं कि आती ही start होगे, हाँ भी लिखो भी concept नहीं, जो lecture one में बढ़ाया था, पहले उसकी revision होगी, फिर जब lecture three में मिलोगी, जो one plus two में बढ़ाया, उसकी revision होगी, lecture four में जब start करेंगे, तो one plus two plus three की revision होगी, तो starting के eight to ten minutes हर lecture के अंदर, पिछले lectures की revision को dedicate होते हैं, which make sure कि आपकी कोई भी चीज छूटे नहीं, और भड़िया तरीके से आपका चलता रहे, और best suited for revision है, reason, आपके notes जो है, बहुत amazing बनवा दूँगा, class puzzle के question साथ साथ आप मेरे solve Home puzzle का register अच्छा सा बनाओगा, तो जब revision करोगे, यह सब चीज़ें जब आपके सामने होगी, revision start करने से पहले confidence होगा, कि भाई सारी चीज़ें मेरे पास है, source जिसको बोलता है, notes मेरे पास है, class puzzle मैंने solve कर लिए सर के साथ, home puzzle मैंने अपनी already की हुई है, और जब revision करोगे, कई Remember revision करने बच्चे बैठते हैं, कहते हैं, यह chapter start कहां से करूँ, समझने आ रहा है, लेकिन हमारे यह ऐसी दिक्कत नहीं है, मैंने concept 1, 2, 3 सारे करवाए हूँ, तो आपको उसी hierarchy में पढ़ना है, कि यह सर ने पहले concept 1 लिखा है, मुझे री पढ़ना है, फिर concept 2, 3 इस तरह से material, new syllabus के हिसाब से पुरा design है, most comprehensive है, इस से बाहर कुछ भी करने के अवशकता नहीं है, no need to do anything else, और पूरे भारत के अंदर maximum practice of question आपकी करवा देंगे, यह मैंने बता दिया, daily homework checking, यह हमारा जबरदस point है, जिसके कारण I will make sure कि हम exam के अंदर अच्छे marks लेकर आपें, sir, sir, online class मे हमने कोई भी junior, junior नहीं रखा हुआ, हम भी direct आपके doubt solve करेंगे, directly मैं ही solve करूँगा, आपके WhatsApp number दिया जाएगा, जिस पर आप अपना query भेज सकते हैं, मेरा solution आपको आजाएगा, sir, अगर हम group 2 के अंदर, sir, combo लेना चाहे है, तो क्या combo available है, और बहुत सारे बच्चे ऐसे तो, currently क्या कोई discount चल दा है, जी हाँ, currently discount चल रहा है, 5 जून तक हमारी सभी classes पर discount है, sir, आपकी class ले, कैसे सकते हैं, जरा ये बता दी तो आपको इसके लिए हमारी official website पर जाना होगा, मेरे ही नाम से बने है, c.raholgar.com, इस website पर जाकर आप अपनी classes को book कर सकते हैं, classes book जैसे ही within a minute आप अपनी class स्टार्ट कर सकते हैं, बच अगरे class स्टार्ट करके क्या करेंगा, hard copy थोड़ी आजीगे, एकदम से उसको तो आने में time लगेगा, sir के office से निकलेगी, pack होगी, निकलेगी, courier के द्वारा हम तक पुझेगे, tension मतलो तुमारे सामने tanker बंदा बैठा है, मैंन लिए अपनी study स्टार्ट कर सकते हैं, hard copy books जब तक पहुंचेंगी, तब तक आपका पहना number chapter का PDF आपकी मदद करेगा, ठीक है न, तो classes purchase करने का दुरुकनी के अविशक तनी है, knowledge immediately impart हो नहीं स्टार्ट हो जाएगी, और जहां तक result की बात है, कुछ नए बच्चे आते वो कहत सकते हैं, और हमारी website पर जाएंगे, वहां पर results नाम का एक आपको tab दिखेगा, उस पर जाएंगे, तो आपको हर attempt की, जितने भी attempt recently हुए हैं, उसमें हमारी exemption list, बच्चों की photos के साथ, marks, etc, सब चिस दिखेगा, and last year we scored more than 6000 exemptions, तो tension किसी बात की मत लीजिए, you are in the absolute safe hands, और यही कर चुके हैं, without much knowledge, तो मैं कहूंगा कि, किसी भी जगहां पर, सिरफ किसी वजह से कि, भाई, मौज मस्ती हो रही है, या ऐसा और है, वैसा और है, किसी भी reasons से ना फसे, choose a good mentor, and मैंने अपनी सारी चीजों के बारे में, detail में, इसलिए बताया, so that आपको समझ आ जाए, मैं ऐस कि.